यह जो रचना है इसनु आम तौरते मूल मंतर केंदे, this composition is usually called the मूल मंतर mantra और मंतर गुर्मत विच इन गुर्मत इन सिख ही, mantra is not a set of words which when chanted again and again will you know do some kind of work, some kind of miracle कोई एहो जे अलफाज नू मंतर नहीं किया जिग गुर्मत विच की, जिनना नू बार बार repeat करके भूलांगे ते कोई miracle, कोई चमतकार हो जाएगा, गुर्मत विच सारी गुर्बानी, the teachings of the Guru, the words of the Guru, the wisdom of Guru is mantra, गुरुदा ग्यान ही मंतर है, जो साड़े अंदर जानदा है, when we internalize it, there is a transformation, positive transformation in us, which is the biggest miracle. सब तो बड़ा चमतकार, गुरुदा ग्यान, साड़े अंदर करदा है, एक गुरुदा मंतर है, जिड़ा सानू अंदरों बदलदा है, जिन मानस ते, देवते की ये करत ना लागी बार, it changes us from within, जिड़ा सब तो बड़ा चमतकार है, तो मूल मंतर, हुन मूल हुंदा है, ज पटार में सब्स दहां एक तprotर मूल सिधांत है, जिड़ा पान ने काई ये, जिड़ा पूरा मकां खडा है, the foundation. So it's the foundational work. It's the basic principle of Gurmath. And it serves three functions. मूल मंतर दे तेन जरूरी फंक्षन ने. पहला ए कि थू मूल मंतर गुरु नानक एक्सप्लेंस अबाउट वाहिगुरु और गॉड उपरमात्मनु एक्सप्लें कर देने. तो असी मूल मंतर दे रही राब नू जानना है. किडा राब वो असी मूल मंतर दे देखांगे. We will know what God, what is God in मूल मंतर. So through मूल मंतर, we will learn, we will understand about वाहिगुरु, God. Second, the virtues of God which are defined in मूल मंतर, we have to absorb them in our lives. असी उनना गुणा नू जो मूल मंतर दे से है, जो प्रमात्मा दे गुणने, उनननो अपने जीवन च उतारना है. मूल मंतर दा ऐ फंक्षन है, ए रोल हैगा साधी लाइफ दे विच. कि उनननो अपनी लाइफ बिच इंटर्नलाइज करना है, द्रिड करना है. क्योंकि उनननो जो असी अपने जीवन च उतारांगे, अपने अंदर उतारांगे, वैन वी विल टेक इन दोज, अब्जॉब इन दोज डिवाइन वर्चूज, वी विल बिकम सिमिलर, और इमिज अफ गौड, और देन अनली वी कन मर्ज इन वाहे गुरू, असी एकोंकार उस राबदे वेच ओधों ही एको हो सकांगे, जिदो असी उदे गोण लेके वर्गे हो जांगे, there's no other way, जिन्नों गुरुबानी च क्या, गुर्किर्पा जहे नारको कीनी, ते जुगत पच्छानी नानक लीन पयो, गो बिंद सिन जो पानी संग पानी, जिमें पानी पानी च राबदा रूप हो के राबदा च राड़या जाना है, और कोई तरीका, कोई mechanical chanting दे नाल, repetition दे नाल, certain words नू मंतर गुरुबानी च नहीं क्या है, होन, तीसरा जड़ा में फंक्छन है मूल मंतर दा, ओ हैगा है, कि दा मूल मंतर, मूल मंतर also serves as the basic, you know, foundation or the basic framework on which you can understand गुरुबानी दे शब्दा नो सही तरह समझ सकते हो, ए एक ओ सांचा, एक ओ पैमाना बन जान दाया, मूल मंतर, तो मूल मंतर नो एक scale, एक पैमाना रखनाया, so as we can understand गुरुबानी बेटर, and that's why, the most interesting thing which you must know is, कि मूल मंतर गुरु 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 It's that important, इनना जादा important है, importance की है, बार बार लिखन दाय मक्सदेही सी, कि सानु चेते रहे, basic philosophy चेते रहे, basic framework ओ जड़ी foundation नी जड़ी ओ याद रहे, so that we do not get confused while understanding Shabads or trying to, you know, उननो समझन वेड़े, आसी confused ना हुए, आसी गलत अर्थ ना कर जाईए, पांसो अठाथ वार मूल मं ना मूल मंतर गुर्ण सही चाहँ है, जड़ी विख्व, 33 times it comes as a complete मूल मंतर, इकोंकार, सत्नाम, करता पूर्ख, निर पाऊ, निर वायर, अकाल मूर्थ, अजुनी, सहे, वंगुर परसाल, तो यह पूरा मूल मंतर जड़ी तर्थ थर्थ तर्थ वांथे जड़ी तर्थ इम find like full Mool Mantar over there 33 times Mool Mantar जेड़ा पूरा होंदा यह around nine times you will find a shorter version of Mool Mantar 9 भार Guru गुरान सहाफ एक छोटा version आएगा Mool Mantar दा एकोंकार सात्नाम करता पुर्ख गुरुपरसाद इस तो मी छोटा एक वरजन दो भार गुर्बानी चाहेगा तो मूल मंतर बार बार इसे करके लिखे होया so that we must understand it well, we must understand Gurbani शबद जिनन मी लोगा, all the teachings, all the words of Guru's in Shri Guru Granth Sai Maharaj if we want to understand them then this is the you know basic philosophy, the basic mantra, through which you should explain Gurbani जिन अतु सही गुर्बानी नहींद एक्सलीन, ए और रफ्रिंसिपल है, इन्हु और रफ्रेंस मनन के चलना है चाहे पगतानी बानी है, whether the compositions belong to Pagats, whether the compositions belong to the Pat or the Sikhs or the Gurus. If you want to understand those Shabads that बानी in a rightful sense, then you have to use Mool Mantra as the reference point, as a reference principle. तो मूल मंतर नो reference रख के आसी शबद नो समझना है, इस करके पान्च सो अठाट हुआ है, note रखियो, याद रखियो, 568 ताइम्स, हुन इंपोर्टेंट एक होर गाल है कि मूल मंतर इस नोट पार्ट आफ जप बानी, जिस नो बानी नो असी जप जी कहने है, out of respect, we call it जप जी और जप जी साहिब और शिरी जप जी साहिब, the name of the बानी or the composition is जप, it's by गुरुनानिक पातिशाद, ये बानी है गिये, ते इदा हिस्सा मूल मंतर नहीं है, because you will find मूल मंतर in various parts of शिरी गुरुगरंस, हमाराज हो जगा भी आएगा, तो जप बानी जड़िया, वो पहले श्ल मूल मंतर दे नाल, बड़ा ही famous ए रचना, बात जड़ा famous a composition है, and we hear it again and again on social media, on YouTube, whether we are visiting गुरुदवारा, whether we belong to a Sikh family or not, मूल मंतर जड़ा सी, बहत आयत सारे नहीं सुनेया होंदा है, so the मूल मंतर is the basic philosophy of Sikhi, let's try to understand it, so the very first term of मूल मंतर is एक ओंकार, एक ओंकार simply means, there is one God who is present in all, एक प्रमात्मा है, जड़ा सारे विच ही है, किसे एक जगाते नहीं, किसे एक बंदे विच नहीं, He lives in all, everyone, जो भी आले दवाले living world हैगा, सारे विच प्रमात्मा ही है, ते एक कोई है, कोई different नहीं हैगी, सत नाम, सत नाम means permanent existence, ओधी existence जड़ी है, ओधी खत्म नहीं होंदा, कदी शुरू नहीं होंदा, तो सदातों है, जड़ा सदातों है, उनुके सत नाम, ओधा सब तो पहला नाम है गुण, ओधा सब तो पहली वर्ची ओधी यही है, कि that वाहिग्रू, that God, that power, that soul, the supreme soul, is permanently existent, ओधी हमेशा लई है, करता पुर्ख, ओ creator ह है, that power, O soul, O Vaheguru, O creator है, उसने सब कुछ साजी है, सब कुछ बढ़ूंदा है, and the biggest virtue of that creator is, that after creating, he lives in the creation, साड़े अंदर ही हो रह रह रहा है, जो सी पहला किया, एक ओंकार, तो ओ प्रमात्मा सानु बढ़ूंदा है, फिर साड़े अंदर रहनदा है, इदा मतलब कि all that energy and the ability with which we create something, like I am speaking, if I am watching, if I am walking, if I am doing something with my hands, if I am creating aeroplane and inventing things, all this power comes from that divine self, जड़ा मेरे अंदर वाहे गुंकार है, इस सारी पावर ओदी है, जदो को मेरे अंदर हो तक मेरे अंदर एक क्रियेटिव पावर्स करता पुर्खवालिया नहीं, इस सारा कुछ क्रियेट करनवाला वाहे गुरू अपनी creation दे विचे रहनदा है, the creator who has created everything lives in the creation, करता पुर्ख, निर्पव, परमात्मा निर्पव है, without fear, तो परमात्मा नो डार नहीं लगदा, that means मैंनो डार लगना चाहिए, नहीं, परमात्मा निर्पव है, God cannot be intimidated, कि मैंनो कहा कि मैं तरी पगती नहीं करांगा, फिर उमनो क कुछ दे देगा, या उनों डर लगदा होए कि, okay, if I won't give this to, because this is my devotee, he is worshipping me, he will not come again, मेरे को दुबारा आएगा नहीं, तो उनों एहोजा कोई पह, कोई डर नहीं है, नहीं उनों डराया जा सकता है, and the other aspect of निर्पव है is, that ओ किसे नों पहो दिन दा भी नहीं, ओ किसे नों immediate नहीं करदा, he never instills fear in anyone, उस सारे में प्यार करदा है, एक कोंकार है, सारे में जी है, जों मेरे अंदर ही है, I should not fear, मेरे अंदर हो fear, मेरे अंदर हो worries, चलिया जानी है, चाहिए निर्वेर, without animosity, without enmity, without hatred, ओ देवच कोई hate नहीं है, किसे दे बारे, किसे दे खलाफ, किसे दे ख पख नहीं पूर्दा, he never, you know, stands against someone, for someone, कि मैं इदा पख ले लेना है, I should like, take the side of this person, against someone else, ओ सारे ते दे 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 खरदा है, सारे नर प्रेम करदा, because he lives in all, सारे उदी creation ने, ते अपनी creation वे चो हैगा है, that's why, without hatred, मेरे अंदर हो हैगा है, so I should imbibe in this divine virtue of no fear and no hatred, मेरे यह होनी नहीं चाहेदी, because मेरे अंदर हो हैगा है, so I should not discriminate people, I should not discriminate anything, I should not, मैं किसे नो माड़ा कही नहीं साकदा, मेरे रबदा एक गोन है, इस सब तो वड़ी वर्चू है, जो ए, मूल मंतर च दसियां हों या नहीं, निर्वेर है, किसे नो उस दा वेर नहीं, because someone is my devotee, and ओ एदा enemy है, ते मैं एदा enemy है, ऐसा हो नहीं करदा, he's not a person doing such kind of things, तो ओ साइज नहीं लेंदा, ओ पाख नहीं लेंदा, ओ सार्या ते दया करदा है, निर्वेर अकाल मूरत अजूनी, I'll take these two terms together, अकाल मूरत की ओधी जड़ी existence है, ओ ब्यौन टाइम है, ओ आधी जड़ी creation है, it's bound in time, it changes with time, लो आधी जड़ीकर नहीं जड़ी लेंदा, ओ इस चक्रच हा नहीं है, और इस सरक्ल विछ नहीं है, वो तायम है, ओ तायम तो ब्यौन है, और इस ब्यौन है, तो ओ जड़ीदा, अजून नहीं, रखाएं नहीं लेंदा, दियु करदा, और in a simple meaning we can say that अजुनी means that परमात्मा cannot be established in some person at some place at some time कि एही रब है तो ओ कोई परसन नहीं है ओ कोई व्यक्ती नहीं है ओ ओदे कोई पेरेंट्स नहीं है ओ अवतार नहीं लेंदा ओ जुना तो परे है Yes, I want to make it clear that all people throughout the world all living things those who imbibe in those divine virtues जड़े उदे वर्गे हो जान दे और गुण लेके परमात्मा वाड़े those who absorb in those divine virtues and become the image of God they merge in Him ओदे वर्गे बान जान देने ओ ज़रूर रवदा रूप होन देने पर परमात्मा अपने आप किसे एक व्यक्ती च नहीं सारय चूनदा है क्योंकि एकोंकार जब पहली गल है जड़ी है तो अजून्नी है सैभंग उन्हों कोई create नहीं करदा वो किसे होरदा create कीता होया नहीं God is not creative or being supported by someone else God अपने आप तो है self existent है स्वैभंग उदी अपनी शक्ती है अपने आप तो बने आए आप ही ओधा support है उस सब कुछ कर रहे है उसने ही सब कुछ बनाया इस तो बाद जड़ी last term है मूल मंतर दी ओ है गुर परसाद तो एजड़े गुणने परमातमा दे जड़ी definition गुर नानिक साहब ने थे छोटी जित्ती एक ओधे वड़े गुणा बारे गुरु जी कैंदे ने उस परमातमा नो मिले आके में जाए how to meet that God गुरु जी says कि you have to get the wisdom from the Guru गुर परसाद परसाद is like when someone when someone is pleased by you ते ओ फिर जो खोश हो के दिनदा है तो गुरु दा प्लेजर की है when we internalize the Guru's wisdom that is the pleasure of Guru जदो आसी गुरु दा प्लेजर लेने है गुरु दा wisdom नो आसी अपनी life विच implement कर दे है that is the pleasure of Guru तो गुरु दा प्लेजर हो दी खुशी हो दा प्रसाद गुरु दा गयान लेके उचेटी divine virtues ने उनना नो realize करके अपनी life विच implement करना अपने जीवन विच टालना द्रिड करना एही तरीका है उस एकोंकार नो मिलनदा तो यह जडे गुण सी पिछे सुने है मूल मंतर विच एकोंकार है सारयच है मैं किसे नर पेदपाव नहीं कर सकदा सत नाम there's no need to fear वो हमेशा है ऐसा नहीं कि सत्यूग विच ज़्यादा सी ते हुनकाट है या किसे थां ते ज़्यादा हुनदा है गुरदवारेच मंदर मस्जिद विच I can find like more God in a temple or a church than in my office ऐसा नहीं है present equally always permanently कि ते change नहीं हुनदा time beyond time हैगा वो समय नहीं हुनदा निरपाओ निरवैर है ना डरदा है कि वो बन्दा strong है वो रिच हैगा ते उदा साथ रब जादा दाएगा powerful दा and that person is more powerful so God is going to take his side वो किसे डरविच नहीं है ना ही किसे नड़ वैर किसे नड़ हेट्रेड है किसे नड़ कोई होदी किस कोई होदा enemy है कोई दुश्मन है तो ऐस वैर वाड़े circle विच वो नहीं है इस सारे गुनस ही अपने अंदर लेके जाने है करता पुर्ख है वोदी creative सारी creation वोस दी है which creation दी हो रह रह रहा है जो भी मेरे अंदर creative powers ने इस साब उस वाही गुरुदिया ने उस से प्रमातमा दिया ने इंकोर परशाद उस प्रमातमा नो असी ऐसे गुरुदे गयान दे नाड through the wisdom of Guru we can meet or merge into that God who lives within us and everywhere ओदे वेच असी समावना जड़ा अजून नहीं है जड़ा and purposeful life